सो गुड मॉर्निंग गाइस तो चलिए आज की हमारी रिवीजन क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आइवरी कोस्ट इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है एबिजान और आपने इसका नाम पहले कब सुना था? जब आपने पढ़ा होगा कोवैक्स योजना के माध्यम से मुफ़्त कोविड टीकों का बैच प्राप्त करने वाला ये दूसरा देश बना था आइवरी कोस्ट। पहला था घाना। बताइए, राष्ट्र विज्ञान दिवस, नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 28 फरवरी को। और इसकी थीम थी future of science and technology and innovation, impact on education, skills and work. अच्छा बताइए, ग्रेन्स ऑफ़ स्टार डस्ट नाम की बुक को किसने लिखा? विस्मया मोहनलाल ने लिखा है। और Manas our behaviour truth untruth नाम की बुक को लिखा गुलाब कोठारी ने। एक और बुक है stories I must tell an actor emotional journey, ये ऑटोबायोग्राफी है किसकी? कबीर सिंह की। बताइए 2021 में ब्रिक्स देशों की अध्यक्षता कौन सा देश कर रहा है? तो भारत के पास है इसकी अध्यक्षता। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कब करेगा? ये कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और वैसे 2021 में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किसके पास है ये भी बताइए। फिर बताइए ग्लोबल टीचर पीस प्राइज जीतने वाले पहले भारतीय बने थे 2020 में कौन? रंजीत सिंह डिसाले। और वर्ल्ड फ़ूड डे और वर्ल्ड फ़ूड प्रोग्राम इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको रोम, इटली में। 2020 का नोबेल पीस प्राइज जीता था इसने। पापुआ न्यू गिनी के पहले प्रधानमंत्री कौन है? माइकल सोमारे। लेकिन इनका अभी निधन हो गया था कुछ समय पहले ही। तो ये थे पापुआ न्यू गिनी के पहले प्रधानमंत्री, इसलिए इनका नाम न्यूज़ में था। पापुआ न्यू गिनी की कैपिटल पोर्ट मोर्सबी है, करेंसी है पीएनजी कीना और प्रधानमंत्री कौन है? James Marape. Asian development bank का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको मनीला फिलीपींस में और इसके प्रेसिडेंट है मसात्सुको असकावा। और हाँ गाइस देखिए, इंडिया के टॉप बैंक एडुकेटर्स एक बार फिर Unacademy पर आपके लिए ला रहे हैं ढेर सारी फ्री क्लासेस। तो Unacademy की हर क्लास कंडक्ट की जाती है आपके बैंक की हर परीक्षा की तैयारी को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए। और ये सारी फ्री क्लासेस आपको मिलेंगी Unacademy पर, जहाँ पर आप अपने फेवरेट टीचर के साथ अपने घर से अपने पर्सनल शेड्यूल के हिसाब से पढ़ सकते हैं। और Unacademy की हर क्लास आप लाइव नहीं तो बाद में रिकॉर्डेड सेशन के द्वारा भी अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो क्लास को डाउनलोड करके ऑफलाइन भी देख सकते हैं। और आप लाइव क्लास में आस्क अ डाउट फीचर के द्वारा टीचर से अपने डाउट भी क्लियर करवा सकते हैं। और आप लाइव क्विजेज और टेस्ट सेशन भी अटेंड कर सकते हैं, जहां पर आपको अपनी लाइव रैंकिंग भी देखने को मिलेगी। और Unacademy पर टोटल 12 भाषाओं में क्लासेस कंडक्ट होती है, तो आप अपनी फेवरेट भाषा में क्लास अटेंड कर सकते हैं। आप अपने टीचर के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं, लाइव पोल में पार्ट ले सकते हैं और ये सभी फीचर आपको मिलेंगे एक ही प्लेटफॉर्म पर, एक ही सब्सक्रिप्शन के साथ। तो आज ही सब्सक्राइब करें Unacademy पर और इन सभी बेनिफिट्स का लाभ उठाइए।
और हाँ देखिए, अगर आप मेरा कोड जो कि है CRACK EXAM10 यूज करते हैं तो आपको एडिशनल 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिलता है। तो आपको इन सभी क्लासेस के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वहां जाकर के आप इन सब का बेनिफिट उठा सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं आगे। बताइए अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस, international day of human fraternity कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा 4 फरवरी को। इसकी थीम थी a pathway to the future. अब बताइए वर्ल्ड कैंसर डे कब होता है? तो ये भी 4 फरवरी को होता है। और इसकी क्या थीम थी? I am and I well. बताइए वर्ल्ड वेटलैंड डे कब होता है? ये होता है 2 फरवरी को और इसकी थीम थी wetlands and water. International customs day, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस कब होता है? तो आंसर होगा 26 जनवरी को। अच्छा, पूछा जाए कि वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ब्रुसेल बेल्जियम में है। नेशनल टूरिज्म डे ये होता है 25 जनवरी को, और आप जानते हो, और वर्ल्ड टूरिज्म डे कब होता है? तो वो 27 सितंबर को होता है। बाकी नेशनल वोटर्स डे ये भी 25 जनवरी को ही होता है। और इस बार इसकी थीम क्या थी? Making our voters empowered, vigilant, safe and informed. बताइए इंटरनेशनल एजुकेशन डे कब होता है? तो ये होता है 24 जनवरी को। इस बार इसकी थीम थी recover and and revitalise education for the COVID nineteen generation. जबकि नेशनल एजुकेशन डे हम मनाते हैं 11 नवंबर को। फिर बताइए राष्ट्रीय बालिका दिवस, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, ये भी 24 जनवरी को होता है। लेकिन पूछा जाए अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस कब होता है? वो 11 अक्टूबर को होता है। अच्छा, पहला पराक्रम दिवस इस साल हमने मनाया है कब? नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती यानी कि 23 जनवरी को। नेशनल यूथ डे आप जानते हैं स्वामी विवेकानंद जी की जयंती 12 जनवरी को मनाते हैं। और इंटरनेशनल यूथ डे कब मनाते हैं? 12 अगस्त को। 12 अगस्त को ही विश्व हाथी दिवस भी मनाया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए कि वर्ल्ड यूथ स्किल डे कब मनाया जाता है तो आंसर क्या करोगे? 15 जुलाई को। अब पुराने महीने के Current Affairs का हम लोग रिवीजन करेंगे। बताइए अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 18 मई को। और इसकी थीम क्या थी? Future of museum, recover and reimagine. और देखो इससे जस्ट एक महीने पहले 18 अप्रैल को क्या डे मनाते हैं हम? World heritage day. Miss Universe 2020 का खिताब जीता था किसने? एंड्रिया मेजा ने, ये मैक्सिको की है। और इटालियन ओपन 2021 में पुरुष एकल मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता था? राफेल नडाल ने, वो स्पेन के प्लेयर हैं। महिलाओं का खिताब किसने जीता था? ईगा स्वीटेक ने, वो पोलैंड की प्लेयर है, याद रखना ये भी। Sikkim history of integrity and alliance नाम की बुक को किसने लिखा? प्रीत मोहन सिंह मलिक ने। और नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन ने किसके नाम पर एक सामाजिक न्याय पुरस्कार शुरू किया था? Abdul Jabari. National basketball association का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको न्यूयॉर्क में। बताइए छठवां संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सड़क सुरक्षा सप्ताह 2021 ये कब से कब तक मनाया गया? 17 से 23 मई तक। अच्छा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है बताओ? जेनेवा स्विट्जरलैंड में है, अध्यक्ष इसके तेद्रोस अधानोम है।
अब बताइए ऑक्सीकेयर सिस्टम को किस संगठन ने डेवलप किया था? डीआरडीओ ने। तो ये मरीजों को दी जाने वाली ऑक्सीजन को कंट्रोल करने का काम करेगी। वर्ष 2021 में एवरेस्ट पर्वत की चोटी पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी कौन? ताशी यांगजोम, यह अरुणाचल प्रदेश की है। अच्छा माउंट एवरेस्ट की हाइट ही बता दो। और चलो आप तो ये लिख के बताओ माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम के, नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? आप बताइए एम एस नरसिम्हन का निधन हो गया, वो क्या थे? वो एक महान गणितज्ञ थे। अच्छा वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया गया? तो वर्ल्ड टीबी डे मनाया जाता है 24 मार्च को, और इस बार इसकी थीम थी क्लॉक is ticking. TB एक बैक्टीरिया जनित रोग है। कौन से बैक्टीरिया? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। और टीबी को खत्म करने का लक्ष्य हमारा है 2025 का, और मलेरिया को खत्म करने का लक्ष्य 2030 है। फिर बताइए भारत का पहला सरकार के द्वारा संचालित पशु एम्बुलेंस नेटवर्क ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? आंध्र प्रदेश में। बताइए जो बाइडेन के सर्जन जनरल के रूप में किस भारतीय अमेरिकी चिकित्सक को नियुक्त किया गया? विवेक मूर्ति को। और टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपनी कप्तानी में सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कप्तान बने थे कौन? अफगानिस्तान के हैं असगर अफगान। फिर बताइए किस राज्य सरकार ने भारत का पहला FPO portal, farmer producer organisation portal launch किया था? उत्तर प्रदेश ने। और किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी ने 18 देशों के लिए 38 सैटेलाइट को लॉन्च किया था अभी? तो रशिया ने किया था। रशिया की स्पेस एजेंसी रॉसकॉस्मोस है, और जिस रॉकेट से लॉन्च किया था ना उन सैटेलाइटों को, उसका नाम है सोयूज 2.1। अच्छा बताइए वर्ष 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ओमान के दिवंगत सुल्तान कबूस बिन सईद अल सैद को। और 2020 के लिए बांग्लादेश के राष्ट्रपिता कहे जाने वाले बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को। चलिए आप तो ये बताइए अभी बंगाल की खाड़ी से जो यास नाम का तूफान उठा था उसका नाम यास किसने दिया था, म्यांमार ने या ओमान ने? फिर बताइए सिप्ला के फिर से मैनेजिंग डायरेक्टर और ग्लोबल सीईओ बन गए कौन? उमंग वोहरा। सिप्ला एक दवा निर्माता कंपनी है। और कोसोवो देश के नई प्रधानमंत्री कौन बने? तो आंसर होगा अल्बिन कुर्ती। ये एक यूरोपियन कंट्री है कोसोवो, कोसोवा, और इसकी कैपिटल है प्रिस्टीना, यूरो इसकी करेंसी है। द लास्ट फोर मिनट नाम की बुक को लिखा है किसने? डॉक्टर विश्व रूप रॉय चौधरी ने। तो अब कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। अच्छा फिर बताइए कोविड 19 के लिए दुनिया का पहला कॉन्जुगेट वैक्सीन जिसका नाम है सोबराना टू, इसको किसने डेवलप किया? तो आंसर होगा क्यूबा देश ने। क्यूबा की कैपिटल हवाना होती है, करेंसी है क्यूबन पीसो, और वहां पे भारतीय राजदूत इंडियन एम्बेसडर का नाम क्या है? डॉक्टर एस जानकी रमन। अभी किस राज्य में हरेला उत्सव मनाया गया? तो आंसर होगा उत्तराखंड में। वैसे उत्तराखंड में जो कांवड़ यात्रा होती है उस पर भी रोक लगा दी गई है कोविड नाइन्टीन के कारण। अच्छा एक महोत्सव से एक प्रश्न मैं आपको बताना चाहूंगा।
एक लाई हराओबा त्योहार होता है, लाई हराओबा फेस्टिवल होता है, मैंने आपको त्रिपुरा उसका आंसर बताया था। मुख्य रूप से ये मणिपुर में मनाया जाता है, लेकिन 2020 में Current Affairs में हम लोगों ने पढ़ा था, इसको त्रिपुरा में भी मनाया गया था। तो अगर आपने इसको कहीं लिखा है तो वहां पे लिख लीजिएगा, मुख्य रूप से ये मणिपुर में मनाया जाता है। मणिपुर का मुख्य त्योहार है लाई हराओबा। फिर अगला प्रश्न है, वसीम जाफर को किस राज्य की क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया? तो उड़ीसा का। रुद्राक्ष सम्मेलन केंद्र ये कहाँ पे मनाया गया? अच्छा बताइए, अभी हाल ही में चर्चा में रही बोल बम यात्रा का संबंध किस राज्य से है? उड़ीसा से है। अच्छा बताइए, रुद्राक्ष सम्मेलन केंद्र ये कहाँ पे बनाया गया जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था उत्तर प्रदेश के वाराणसी में, और किसकी सहायता से बनाया गया? तो जापान। हाल ही में चर्चा में रही बोल बम यात्रा का संबंध किस राज्य से है? तो आंसर होगा उड़ीसा से, और इस पे भी अभी कोविड संक्रमण के चलते रोक लगा दी गई है। बताइए, व्हाइट टेल स्वच्छ ऊर्जा परियोजना क्लीन एनर्जी प्रोजेक्ट ये किस देश में स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा यूके में। और देश का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संचालित शिकायत प्रबंधन एप्लीकेशन को लॉन्च किया रक्षा मंत्रालय ने। रक्षा मंत्री हमारे कौन है? राजनाथ सिंह, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है लखनऊ, यूपी। नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है 18 जुलाई को। इन्हें अफ्रीका का गांधी भी कहा जाता है। ये प्रश्न एग्जाम में आ चुका है, अफ्रीका के गांधी के नाम से किसे जाना जाता है इस तरह से। और अगर आपसे पूछा जाए 2021 का नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार किसने जीता? तो रुमाना सिन्हा सहगल ने। अभी चौहत्तरवें कान फिल्म फेस्टिवल में सर्वश्रेष्ठ वृत्तचित्र के लिए ऑयल डी और यानी कि गोल्डन आई पुरस्कार जीता था a night of knowing nothing ने। तो मुंबई बेस्ड फिल्म मेकर हैं पायल कपाड़िया, उनकी a night of knowing nothing ने बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए यह अवार्ड जीता है सेवेंटी फोर्थ कान फिल्म फेस्टिवल में। फिर बताइए किस कंपनी ने बिटकॉइन के लिए हार्डवेयर वॉलेट बनाने का निर्णय लिया? तो आंसर होगा स्क्वायर ने। यहाँ पे बिटकॉइन को आप स्टोर कर सकते हो सिक्योरली। और जो ट्विटर के सीईओ हैं जैक डॉर्सी, उन्हीं की ये कंपनी है स्क्वायर। अभी केंद्र सरकार ने कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता और महंगाई राहत को 17% से बढ़ाकर कितना कर दिया? 28% कर दिया। तो गाइज ये था आज का हमारा Current Affairs का रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में इसको शेयर ज़रूर करना। अब कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस आप लोग लगाना और देखना कितने क्वेश्चंस आप लोगों से बन पा रहे हैं। बाकी मैं इनको कल सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने।